मार्केट टाइम टीवी से में मुक्य सोनी हम आये हैं च्छिनवाडा की सबसे बड़ी ठोग सबजी मंडी में और यहां पर देखने को मिल रहा है कि आलू की आबग बहुत कम हो रही है जिससे आने वाले वविस्वे आलू के भाव में तेजी देखी जा सकती है तो हम बात करते हैं च्छिनवाडा में सबसे बड़े वैपारी आलू के असोक नौखेला साहु जी से यह दिदाई है कि जो अलू है अभी आबग कैसी है अलू की आबग देरे देरे कम होतों जा रही है जो खेतों से अलू निकलना था वो निकाशी पर्याद तो हो तो कि यह तोड़ा बहुत घरों में लोग किसानों के रखा है वो अलू मंडी में आ रहा है बगर आलू इतनी अलू का रेड किसानों को अच्छा मिलने की वज़े से अलू जल्दी निकल गया किसान होगा जो कि हमारे यहां से महरास्ट में और साउथ में ज्यादा लोड हुआ है अलू का भी मात्रा पर कच्छे सीजन में चला गया तो अभी अलू का कम हो रहा है बंडारण में कम अगर अपने आज है अलू सो अभी किसानों का निकला है हूं तो यहां से महरास्ट भी गया है और साउथ में बहुत जादा लोडिंग हुई है अभी तो सिर्फ है बजार के गुजारे के साब से माल यहां पर आ रहा है और उसमें कमी पाई जा रही है इसलिए रोज एक दो रुपे के लो बजार उचा होते जा रहा है ऐसा नहों कि दो तीन चार दिन में यहां से यूपी से अलू का हमदानी करानी पड़ेगी तब बजार की पूर्ती होगी अलू की कमी है जी कि अब मतलब है आलू के सामने बार्भर मातरा पर लगा आया था खेत पे बगर उनको रेट अच्छा मिलने सा अलू कच्छे में निकल लिए काभी तो हमारे कोर इस्टोर में भी अलू का मेंडान कम हुआ इस बाग तो अभी हमने जाना आलू के बाओ आने वाले समय में कैसे रहेंगे और क्या वज़ा है कि इसकी कमी हो रही है शिन्वारा में कमी की वज़ा को देखते हुए बाहर से भी बुलाना पड़ सकता है आने वाले समय में आलू के दावों में उच्छाल देखी जा सकती है बैं मुकेशों नी मार्केट टाइम टीवी से